एक शख्स है अनिल बलूनी, BJP के प्रवक्ता हैं और मीडिया इंचार्ज भी हैं। वो एक जरिया होते हैं अक्सर न्यूज चैनल्स और BJP के बीच। यानी जब भी कोई ऐसी खबर चलेगी न्यूज चैनल पे जो BJP के हित में नहीं होगी, या अगर कोई न्यूज चैनल का कोई एंकर या जर्नलिस्ट कोई ऐसी बात कहेगा, तो जो सूत्र होगा BJP और एडिटर के बीच में, वो ये शख्स है अनिल बलूनी। अगर तो मामला बहुत गंभीर है तो उसका सीधा परिणाम ये होता है कि सीधे चैनल को बॉयकॉट कर देती है BJP, बॉयकॉट कर देती है। और आपको ये आपको ये महसूस करना होगा, देखिए we are we are in the business of news. अगर आपको सत्ता पक्षी बॉयकॉट कर दे तो आपकी जो ये तमाम टॉकिंग हेड शोज हैं, डिबेट्स हैं, इसमें अगर सत्ता पक्ष वाले नहीं आएगा तो फिर कैसे आप काम करोगे? आप दुविधा समझते हो उसकी फिर, जब आपको सत्ता पक्ष ही बॉयकॉट कर दे। अच्छा, इसके अलावा जो रेवेन्यू मॉडल होता है, वो रेवेन्यू मॉडल ऐसा है कि एक बार आपको गवर्नमेंट बॉयकॉट कर दे तो फिर सारे एडवर्टाइजर्स आपसे बैक ऑफ कर जाते हैं। ये एडिशनल प्रेशर है। और उसके बाद क्या होता है, ये तमाम न्यूज चैनल साल भर में ना कुछ सम्मेलन करते हैं, जैसे शिखर सम्मेलन, जिसमें दिन भर जो है गेस्ट्स होते हैं, मंत्री आते रहते हैं दिन भर। अतहर साहब आप भी आए हमारे कई बार शोज, पुराने वाले जब मैं चैनल में था, तो तो उसमें दिन भर ऐसे शोज चलता, मेहमान आते हैं। इनके जरिए न्यूज चैनल्स जो हैं वो काफी अच्छा पैसा कमाते हैं, क्योंकि you know तमाम बड़े बड़े नाम आते हैं उसमें और लिहाजा तमाम एडवर्टाइजर्स स्पॉन्सर्स होते हैं। मगर जब सत्ता पक्ष आपको बॉयकॉट कर देता है तो क्या होता है, इस तरह के फिर शोज नहीं हो पाते। तो फिर चैनल के पास कोई जरिया नहीं होता कि वो घुटने टेकते हुए वापस पहुंचता अनिल बलूनी के पास कि साहब क्या किया जाए। गिव एंड टेक होता है। कई बार गिव एंड टेक इस तरह से होता है कि कहा जाता है कि भाई आप फलाने एंकर पे या फलाने पत्रकार पे अंकुश डालिए। मैं अपनी बात करता हूं मसलन, ऑल ऑफ अ सडन क्या हुआ कि मुझसे कहा गया कि भाई आप डिबेट्स नहीं कर सकते। देखिए, जब आप एक सीनियॉरिटी में आ जाते हैं, मुझे दो दशक हो गए हैं बतौर पत्रकार, तो जब आप एक सीनियॉरिटी हासिल कर लेते हैं तो आप सारे किस्म के प्रोग्राम करते हैं। हालांकि मेरी मेरा वजूद किसी डिबेट पे डिपेंडेंट नहीं है। जिसका जिक्र अभी अभी आपने अवार्ड्स का किया, वो अवार्ड्स मुझे मेरी ग्राउंड रिपोर्टाज पे मिला है, तो मैं डिपेंडेंट नहीं हूं डिबेट्स, और मेरा बस चले तो ये डिबेट्स को मैं बैन कर दूं, क्योंकि इनसे समाज में सिवाय नफरत और जहर फैलाने के कुछ नहीं हो रहा है। वो ये डिबेट्स बताती है कि हम अंदर से कितने जलील हैं, हमारी सोच कितनी घटिया है।
तो ऑल ऑफ अ सडन आप बॉयकॉट कर दिए गए, आपको बताया गया कि आप नहीं, तो मैं बार बार पूछता था कि भाई आप मुझे क्यों नहीं डिबेट्स दे रहे हैं। फिर एक दिन बहुत आराम से कान में उन्होंने बोला कि भाई BJP की तरफ से फरमान है कि अभिसार को अगर आप डिबेट में भेजेंगे तो हम अपना प्रवक्ता नहीं भेजेंगे। फिर मैंने एक, क्योंकि आप काम कर रहे हैं भाई, आप उस सिस्टम का हिस्सा हैं, आप हाशिए पर नहीं हो सकते हैं क्योंकि उसका असर आपके करियर पर पड़ता है। एक तरफ तो न्यूज चैनल पर दबाव है कि न्यूज चैनल क्या करे, उस व्यक्ति के साथ खड़ा रहे या पूरे चैनल की सोचे। दूसरी तरफ वो व्यक्ति विशेष है, उसको आप हाशिए पर रखकर उसके हाथ पांव काटकर उसकी तरक्की का माध्यम तो खत्म हो गया ना। तो आप समझ रहे हैं कि किस तरह का यहां खेल खेला जाता है। मैं बहुत आपको एक दिलचस्प मिसाल बताता हूं। ये वो वक्त था जब मोहतरमा Smriti Irani I N B minister थी और है नहीं है मेरे पास, तो thank you. Smriti Irani ji I N B minister थी। एक दिन मेरे दोस्त ने एक ट्वीट किया और वो ट्वीट थोड़ा प्रोवोकेटिव था, स्मृति जी के बारे में था, और मैंने उसको रीट्वीट किया क्योंकि मैं उससे इत्तेफाक रखता था। सडनली उस शाम मेरे संपादक ने मुझे बुला लिया, अरे यार तुम क्या करते हो यार, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, तुम आ, अपने ऑफिशियल हैंडल से तुम कैसे इस ट्वीट को रीट्वीट कर रहे हो। तो मैंने बोला क्या हो गया इसमें, ना ये डेफेमेटरी है ना लाइबल है, क्या हो गया इसमें? नहीं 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 बिल्कुल नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे आप नहीं कैसे कर सकते हो। तो मैंने उस ट्वीट को डिलीट किया। अगले दिन एक बहुत ही रहस्यमय कॉल मेरे पास आया। sarad कुमार करके हैं, जो शायद स्मृति जी के सेक्रेटरी हैं, कौन है पता नहीं, उनका कॉल आया कि अभिसार जी मैं sarad बोल रहा हूं, क्या आप अपने संपादक का मुझे नंबर दे सकते हैं, फोन नंबर दे सकते हैं? तो मुझे बड़ी अटपटी बात लगी कि Smriti Irani के दफ्तर से मुझे क्यों कॉल आया और संपादक का नंबर मुझसे क्यों पूछा जा रहा है। तो मैंने नंबर दे दिया। उसके बाद क्या हुआ कि आप लोग जानते हैं, आप में से कई लोग मुझसे रूबरू हुए हैं पिछले डेढ़ दो सालों से, जब से मैंने अपने वीडियो ब्लॉग शुरू किए। आप लोग में से कितने लोग मुझे मेरे वीडियो ब्लॉग्स की वजह से जानते हैं? ठीक है, आप मेरे ठीक है, तो अच्छा वो मैं वीडियो ब्लॉग्स कर रहा था, तो ऑल ऑफ अ सडन एक दिन मेरी मेरी क्लास लग गई कि आप सोच लीजिए कि आपको वीडियो ब्लॉग्स करना है या संस्था में रहना है। तो मैंने बोला मैंने क्या गलत किया है वीडियो ब्लॉग्स में? देखिए, मेरा एक निजी स्वार्थ भी था उन वीडियो ब्लॉग्स के जरिए, क्योंकि मैं लोगों तक पहुंच रहा था अपने मन की बात करके। इस देश में सिर्फ एक व्यक्ति को अधिकार नहीं है मन की बात करने का। तो मेरा अपना निजी स्वार्थ भी था और everybody wants to build a brand, मेरा भी यही था। उस उन वीडियो ब्लॉग्स के जरिए मैं समाज के ऐसे तबकों तक पहुंच रहा था जिसके हित की बात उन न्यूज चैनल्स में नहीं हो रही थी, और उसके जरिए अगर आप अपना ब्रांड बिल्ड करना चाहें तो उसमें क्या नुकसान है। तो मुझसे कहा गया कि नहीं, या तो आप वीडियो ब्लॉग्स करें या सोच लें। देखिए, मैं एक पारिवारिक व्यक्ति हूं, मेरी एक बेटी है, मेरा एक बच्चा है, लिहाजा मेरी पहली प्रायोरिटी मेरी फैमिली है, ठीक है। तो मैंने बोला ठीक है साहब, मैंने वीडियो ब्लॉग्स बंद कर दिए। अगले दिन फिर मेरे पास कॉल आया, अभिसार जी मैं sarad बोल रहा हूं I N B ministry से, क्या आप मुझे अपने संपादक का नंबर दे सकते हैं? तो मैंने दे दिया। तीसरी बार, और ये फिर कुछ ऐसा घटना हुई और उसका नतीजा ये हुआ कि मुझे प्राइम टाइम से हटा दिया गया। मतलब जो व्यक्ति तेईस साल टेलीविजन में गुजार चुका है उसको आपने प्राइम टाइम से हटा के मॉर्निंग बैंड में डाल दिया। और अगले दिन सुबह फिर मेरे पास वही कॉल आया, मैं Smriti Irani जी के ऑफिस से बोल रहा हूं, क्या आप मुझे अपने संपादक का नंबर दे सकते हैं? वो पूरा टेलीफोन मैंने रिकॉर्ड किया और फिर मैंने sarad जी को कॉल किया। sarad जी, मैं आपको इससे दो बार पहले नंबर दे चुका हूं संपादक का, आप उसे सेव कर लीजिए ना, आप बार बार मुझे कॉल करके क्या कर रहे हैं? ओ हाँ नहीं, बिल्कुल जरूर जरूर जरूर, और स्मृति जी को मेरा नमस्कार कहिएगा। आप ये सोच देख रहे हैं, ये आप समझ रहे हैं इसका क्या अर्थ है? आपको बताया जा रहा है कि तुम मेरे थंब के नीचे हो, you are under my thumb. तो जो मैं बात कर रहा था एक डीप डार्कर फैंटेसी की, वो एंकर जिसके जहन में मोदी के प्रति मोहब्बत उनके एक एक कट्टर, उनके उस डार्कर शख्सियत के चलते भी है, वो हिंदू हृदय सम्राट जो हम पांच हमारे पच्चीस या या जो गुजरात दंगे का एक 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 जो जुड़ा हुआ है उनकी शख्सियत के साथ, अब आप देखिए ना, कासगंज आप सब जानते हैं, कासगंज के अंदर देश का सबसे लोकप्रिय चैनल अपने प्राइम टाइम में वहां का एंकर यह कहता है कि क्या इस देश में तिरंगा फहराना अपराध है क्या? अब क्या अगर तिरंगा लेके निकलेंगे तो क्या उस तिरंगे को फहराने से रोका जाएगा? जबकि हकीकत यह थी कि वहां पर उसी चौराहे पर तिरंगा मुसलमान भी फहरा रहा था, मगर इस झूठ के जरिए यह संदेश पूरे देश में सौंपा बताया जा रहा था कि देखो वो मुसलमान जो है वो तिरंगा फहराने से रोक रहा है आपको। कासगंज सिर्फ कासगंज तक सीमित नहीं था, वो पूरे देश में उस संदेश को देने की एक कोशिश की जा रही थी। इतना बड़ा झूठ, क्योंकि ये झूठ सिर्फ झूठ नहीं है, ये अपराध है, क्योंकि आप गलत जानकारी दे रहे हैं, आप आप अफवाह फैला रहे हैं। This is amounting to provoking a riot. This is amounting to provoking a riot. जब उस एंकर ने यह किया था तो उस वक्त मुझे याद है मैं वीडियो ब्लॉग्स कर रहा था और मैंने एक वीडियो ब्लॉग किया था कि ये झूठ है किस तरह से। उस वीडियो ब्लॉग का नतीजा ये हुआ कि उस चैनल को अपने एक और रिपोर्टर को भेजना पड़ा और फिर उन्होंने हकीकत रिपोर्ट की। अच्छा, उसमें हुआ यह था कि मैं जिस चैनल का हिस्सा था यानी कि ABP News, ABP News सही तस्वीर रिपोर्ट कर रहा था, पंकज झा थे वहां पर गए हुए थे, और उसका नतीजा यह हुआ कि आ, बाद में मेरे बारे में और पंकज के बारे में अनाप शनाप झूठ फैलाया गया कि चंदन की मौत पर अभिसार शर्मा ने जश्न मनाया, अनाप शनाप कुछ भी झूठ। फोन बजता रहा मेरे साठ घंटे तक, गाली गलौज हर किस्म की, बुरी तरह से पंकज को, उसकी बेटी को बलात्कार करने की धमकी, न जाने क्या क्या, पता नहीं ये कौन लोग हैं, कैसी बातें करते हैं। और मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ अपने चैनल की रिपोर्टिंग के आधार पर उस झूठ को एक्सपोज किया। और फिर पांच दिन बाद मुझसे कहा गया कि आगे से मुझसे कहा गया कि आगे से आप ऐसे किसी बात पर वीडियो ब्लॉग नहीं करेंगे जिसका ताल्लुक चैनल से। यानी कि जो एंकर दंगा फैलाने की प्रयास कर रहा था उस पर तो उस पर कोई अंकुश नहीं, मगर जो एंकर या जो पत्रकार उसको रोकने की कोशिश कर रहा था उस पर इस तरह से अंकुश। मैं आपको एक और चीज बताता हूं, ये अभी अभी आते आते मुझे पता चला है।
दोस्तों, ये पता नहीं आप देख पा रहे हैं कि नहीं, कार सेवक मैसेकर पूछता है भारत क्या हिंदुओं के गुनाहगार छुट्टे घूमते रहेंगे? देखिए सबसे बड़ा स्टिंग ऑपरेशन लाइव, चैनल है रिपब्लिक भारत। मुद्दा क्या है? नब्बे के दशक में जब रामसेवकों पर मुलायम सिंह यादव की सरकार ने गोलियां चलवाई थी, वो प्रकरण और उस पर यह स्टिंग ऑपरेशन। इनका पहले तो आप ये शीर्षक देखिए, हिंदुओं के गुनाहगार छुट्टे घूमते रहेंगे। पहली बात, इस पूरे स्टिंग ऑपरेशन में ऐसा कुछ नहीं है जो हम नहीं जानते थे। वो एक शर्मनाक वाकया था, नंबर एक। नंबर दो, यही बात न्यूज ट्रैक ने उस वक्त दिखाई थी, क्योंकि मैं उस वक्त कॉलेज में था, मुझे याद है, मैंने देखा था उस वक्त, मैं ए बी वी पी से इंस्पायर्ड था, लोग विश्वास नहीं करते हैं इस बात को। तो, तो, तो इसमें कुछ नया नहीं है। ये जो तमाम बातें इसमें कही जा रही हैं, ये नाइनटीन नाइंटी वन में न्यूज ट्रैक में प्रसारित हो चुकी हैं, कोई नई बात नहीं है। उस वक्त भी यही बात हुई थी कि भाई गोलियां जब चली थी, कई हिंदुओं की लाशों का अब तक पता नहीं है, ये तमाम बातें उस वक्त उस वक्त थी। अब हम कौन से साल में साहब? दो हज़ार उन्नीस। दो हज़ार उन्नीस में अट्ठाईस इयर्स पुरानी खबर अब आप आज दिखा रहे हो, उसे स्टिंग ऑपरेशन बता के। अब आप इसको जोड़िए एक और खबर से। आप लोगों को सी आई ए की रिपोर्ट का की मालूमात है? क्या है वो सी आई ए की रिपोर्ट? क्या चेतावनी दी है सी आई ए ने कि अगर मोदी सरकार ने हालात पर काबू नहीं पाए तो चुनावों से पहले क्या क्या ये क्या है मुझे बताइए। मीडिया जरिया बन रहा है इस देश में अराजकता फैलाने का। और आप और हम, चाहे हम मोदी भक्त हों, चाहे हम मोदी विरोधी हों, आप और हम सब का एक एक चीज जो हमें एक लड़ी में बांधती है कि हम सब के परिवार हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारे मां बाप हैं। और जो लोग इस तरह के भड़काऊ शीर्षक देकर कि क्या हिंदुओं के गुनाहगार छुट्टे घूमते रहेंगे, वो चाहते क्या है हमारे समाज में? अब इसके बाद फिर से पढ़िए इसे।
अभिव्यक्ति की आजादी और मीडिया की भूमिका। अभिव्यक्ति की आजादी, अभिव्यक्ति समाज में शांति कायम करने की एक बेहतरीन मिसाल देने की, उन लोगों की आवाज सुने जाने की जो have nots की आवाज हैं, समाज के हाशिए पर रहने वाले लोगों की आवाज हैं, उनको आप नक्सली, एंटी नेशनल, देशद्रोही बताकर उन्हें आप खामोश कर दो। मैं खुद को शिव भक्त बताता हूं, विश्वास है मुझे अपने ईश्वर में, और मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि I hope this doesn't lead to what I often fear. मगर ये जो हो रहा है ना, ये इतनी नफरतें पैदा कर रहा है। मुझे याद है पिछले हफ्ते मैं मुंबई में था और वहां पर एक एक डिबेट हो रहा था। अच्छा, मंच पर सभी लोग जो थे वो सो कॉल्ड सेक्युलर लिबरल किस्म के लोग थे। तो मंच से एक लड़की खड़ी हुई कि उसने कहा, देखिए this is an echo chamber. Echo chamber आप समझते हैं ना कि मतलब हम ख्याल लोग हैं, वो आपस में बकैती कर रहे हैं, हाँ, तो आपकी आपस में आवाज है और बेसिकली इसका कोई मायने नहीं है, आप आपस में बोलते रहिए। आप मुझे बताइए, हमारे सबसे बड़े इको चेंबर्स पारंपरिक तौर पर क्या रहे हैं? हमारे अपने परिवार, हमारे अपने दोस्त। क्या हुआ चार सालों में आप बताइए? आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स में क्या होता है मुझे बताइए? कितने व्हाट्सएप ग्रुप टूटे हैं आपके? आपके तमाम व्हाट्सएप ग्रुप में आपके पुराने बीसों साल के दोस्त, तीस तीस साल पुराने दोस्त, वो दोस्तियां टूट गई हैं। जैसे ही सियासत पे आजकल चर्चा होती है तो वो सामान्य चर्चा हो ही नहीं पाती है। तो ये कैसी सियासत है जो रिश्तेदारों में दोहराव पैदा कर रहा है, दोस्तों में दोहराव पैदा कर रहा है, और ये चीज हमें बिल्कुल भी अटपटी नहीं लगती है। खैर पता नहीं, मतलब वाकई मुझे लगता है कहीं मैं भी जहां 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 बोलता हूं इको चेम्बर्स ना हो कि वहीं तक सीमित ना रह जाए वो। मगर यकीन मानिए बहुत बहुत चिंताजनक है। और ये लोग जो इस तरह की प्रोग्रामिंग करते हैं, ये खुद के साथ कैसे जीते हैं मैं नहीं समझ पाता हूं। क्योंकि ये जितने भी पत्रकार हैं ना, मुझे इनके नाम बताने की जरूरत नहीं है, ये दो हज़ार चौदह से पहले आप इनकी आवाजें नहीं सुनते थे।
मैंने सलमान खुर्शीद साहब से उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस में खड़े होकर सवाल पूछे थे, उन्होंने मेरे खिलाफ कोर्ट केस किया था। लालू प्रसाद यादव को मैंने अपने स्टूडियो से बाहर का रास्ता दिखाया था जब रामदेव आंदोलन में बीच रात पर हमला हुआ था और उनकी कौन उनकी एक समर्थक थी सरोज, उनकी मौत हो गई थी। लालू यादव से मैं लगातार सवाल पूछ रहा था कि आप बताइए ऐसा गैर जिम्मेदाराना काम कैसे हो सकता। लालू का जो चेपरिचित अंदाज है, चीजों को टालना, मैंने बोला लालू जी ये आपका राजनीतिक मंच नहीं है, मैं आपसे तीन बार सवाल पूछ चुका हूं, आप बाहर जा सकते हैं। आज तक किसी ने लालू यादव को बाहर का रास्ता नहीं दिखाया। मैं तो पहले भी यही काम करता था, मगर चूंकि अब मैं मोदी सरकार से सवाल करता हूं, लिहाजा बहुत ही सुविधाजनक अंदाज से प्रोपेगेंडा मशीनरी मुझे anti Hindu, anti Modi, anti B J P बता देती है, एंटी नेशनल, यस। और फिर एक बहुत बड़ा, बहुत ही दिलचस्प एक प्रोपेगेंडा किया जाता है। पता है दो तीन सालों में ना बड़ा बड़ा मीडिया की बहुत बुरी हालत हो गई है। मीडिया ना दो धड़ों में बढ़ गया है, pro and anti Modi. No sir, जो लोग प्रो मोदी हैं they are not doing journalism, they are bloody propagandists.